वर्ष 2015 में आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करेंगे और अच्छी दशा होने के कारण यह वर्ष आपके लिए चिंता से मुक्त होगा। आप अपनी शक्ति और संकल्प को अपने प्रमुख कार्यों के लिए संग्रहित करेंगे। आपको अपने वास्तविक और काल्पनिक संसार में बहुत बड़ा अंतर करना होगा ताकि आपकी रचनात्मक और कलात्मक प्रतिभा सामने आ सके। व्यावसायिक और निजी जीवन में आपकी ओर से कुछ निराशा सी होगी। बेहतर कार्य के लिए प्रयास करते रहें। अपने नज़दीकी लोगों से आप अच्छे संबंध रखने की कोशिश करें ताकि उनका भी आपको सहयोग मिलता रहे। इस वर्ष 2015 में आपका व्यवसाय सही प्रकार से चलने की उम्मीद है। आप अपने संकल्प और परिश्रम पर अटल रहें। सोच समझकर अपना कार्य करते रहें। अपने सहयोगियों से प्रेम, समर्पण और विश्वबंधुता का व्यवहार करें ताकि आपको आपके सहयोगी कोई नुकसान न पहुंचा सकें। किसी को कर्ज देने और कर्ज लेने में आपको हानि हो सकती है, इसीलिए सावधान रहने की ज़रूरत होगी। अपने कई विशेष कार्य गुप्त भी रखें और उनको अपने विश्वासी को भी ना बताएं, नहीं तो नुकसान हो सकता है। अच्छी दशा होने के कारण आप में प्रेम और प्रणय का योग होगा। आप एक दूसरे के सम्मुख अपनी भावनाओं और विश्वास को प्रदर्शित कर पाएंगे। आप कोई अनुचित कार्य भी न करें जिससे आपके प्रेमी को कोई असुविधा हो और वह नाराज़ भी ना हो जाए। अधिक अभिव्यक्ति करें और विषयों को सामने लाने की कोशिश करें ताकि आपकी सकारात्मक सोच आपको आपके प्रियतम के करीब लाने में सफल सिद्ध हो सके। वर्ष 2015 में आपकी अर्थव्यवस्था सकुशल होगी, किंतु वर्ष के बीच में आपको कुछ हताशा और परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जिससे आप सावधान रहें। परिश्रम और विश्वास को प्राथमिकता दें। अपने मित्रों और परिवार के सदस्यों के सही परामर्श और मार्गदर्शन पर विशेष ध्यान दें ताकि संकट के समय आप अकेले न हों और आपको उनका पूर्ण सहयोग मिलता रहे।
इस वर्ष आप अपने जीवन में अगर अधिक भावुक होंगे तो आपका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। आप अपनी शारीरिक, मानसिक और आत्मिक ऊर्जा को समाप्त न होने दें। अचानक मामूली स्वास्थ्य की परेशानी हो सकती है, किंतु आपके ग्रह प्रमुख रोगों और बीमारियों से आपकी रक्षा करते रहेंगे। अपने शरीर और दिमाग पर अधिक जोर न डालें। नियमित संतुलित आहार लें। सैर और व्यायाम आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायी सिद्ध होंगे। इस वर्ष पारिवारिक शांति बनी रहेगी। शनि प्रभाव के कारण कुछ मामूली परेशानियां तो होंगी, परंतु कुशलता बनी रहेगी। राशिफल के मामले में यह वर्ष आपके लिए अच्छा रहेगा और स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। इस वर्ष आप महंगी वस्तुएं खरीदने की कोशिश में होंगे। आप अपने रोजगार तथा जीविकोपार्जन के मामले में भी बहुत कुछ करने वाले हैं। आपकी उन्नति और पदोन्नति भी होने की पूर्ण संभावना है। लाभ और आय के अवसर भी मजबूत होने की संभावना होगी। भविष्यफल को देखते हुए दूसरे भाव में शनि की दशा के कारण व्यय भी अधिक होने की संभावना है। शिक्षार्थियों के लिए उनके अनुकूल ही परिणाम होने की संभावना होगी। विधिवत पूजा याचना में अपना ध्यान दें और शनि देव ग्रह की विधिवत यज्ञ द्वारा पूजा करने से लाभ प्राप्त होगा। अपने माथे पर केसर का तिलक लगाने से भी आपके लिए शुभ रहेगा और लाभ प्राप्त होगा। Askganesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।